तो फाइनली बच्चों, कक्षा 10 विज्ञान का जो चैप्टर नंबर 5 है आपके, उसका Part-2 आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, यानी तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। तो इस चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है वो आपके ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर अभी तक आपने उस पार्ट को नहीं देखा है तो उस पार्ट को भी आप देख सकते हैं और उस पार्ट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर 5 यानी तत्वों का आवर्त वर्गीकरण और इसका Part-2 है वो इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। और इस वीडियो में जो चैप्टर नंबर 5 है ये आपके कंप्लीट होने वाला है। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और यहाँ पर ये जो नोट्स हैं साथ साथ में आप इन नोट्स को लिख सकते हैं या इन नोट्स को आप परचेज भी कर सकते हैं। अब नोट्स आपको कैसे परचेज करना है तो इसकी जो संपूर्ण डिटेल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो सबसे पहले इस पार्ट में आपके जो फर्स्ट टॉपिक है वो है आधुनिक आवर्त सारणी, और ये काफ़ी बार आपकी बोर्ड एग्जाम में आ चुकी है। यानी आधुनिक आवर्त सारणी क्या है, आधुनिक आवर्त नियम क्या है। तो सन 1913 में हेनरी मोजले ने बताया कि तत्व के परमाणु द्रव्यमान की अपेक्षा उसकी परमाणु जो संख्या है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। यानी आधुनिक आवर्त सारणी की खोज है वो सन 1913 में हेनरी मोजले द्वारा की गई। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और आधुनिक आवर्त नियम क्या है, तो इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनकी परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होते हैं। ये आपको ज़रूर ध्यान देना है कि आधुनिक आवर्त नियम क्या है। तो इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक जो गुणधर्म हैं वो उनकी परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होते हैं। और आधुनिक आवर्त सारणी में 18 वर्ग होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी है, 18, और आवर्त की संख्या कितनी है, 7। ये क्वेश्चन आपके काफ़ी बार एक नंबर में काफ़ी बार पूछा गया है कि आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें वर्ग कितने होते हैं और आवर्त कितने होते हैं। तो वर्ग है वो आपके 18 होते हैं और आवर्त है उनकी संख्या कितनी होती है, 7 होती है। अब यहाँ पर ये रामबाण है, ये आपको ज़रूर तैयार करना है कि किसी कोश में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या किस सूत्र से प्रदर्शित की जाती है, या किसी कोश में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो कौन से सूत्र से ज्ञात की जाती है। तो उस सूत्र, वह सूत्र कौन सा है, टू एन स्क्वायर। ये आपको ध्यान देना है। यहाँ पर 2 एक नंबर है और एन है वो कोषों की संख्या है। ओके, तो यहाँ पर एन है वो एक नेचुरल नंबर है, यानी प्राकृतिक संख्या है। तो यहाँ पर के कोष में अधिकतम कितने तत्व भरे जाते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, 2।
और एल कोष में आठ तत्व है और एम कोष में अठारह और एन कोष में कितने? बत्तीस। ओके, तो ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके आधुनिक आवर्त सारणी के लाभ, यानी आधुनिक आवर्त सारणी के क्या क्या लाभ हैं। तो इसमें पहला लाभ क्या है कि प्रत्येक वर्ग में केवल एक ही वर्ग होता है, यानी जितने भी वर्ग होते हैं उसमें प्रत्येक वर्ग में केवल एक ही वर्ग होता है, वहाँ उपवर्गों को कोई स्थान नहीं दिया गया है। कि प्रत्येक वर्ग है उसमें केवल एक ही वर्ग होता है और वहाँ उपवर्गों को कोई स्थान नहीं दिया गया। दूसरा नियम क्या है, दूसरा लाभ क्या है कि तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को आसानी से समझा जा सकता है, कि तत्वों के जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है उसको हम आसानी से समझ सकते हैं। ये आधुनिक आवर्त सारणी का दूसरा लाभ है। उसके बाद में तीसरा लाभ क्या है कि एस, पी, डी और एफ ब्लॉक में तत्वों का विभाजन उनके गुणों को समझने में सहायक होता है। कि एस, पी, डी और एफ ब्लॉक के जितने भी तत्व हैं उन सभी तत्वों का जो विभाजन है वो उनके गुणों को समझने में क्या होता है, सहायक होता है, हेल्पफुल होता है। और उसके बाद में चार नंबर लाभ है आपके कि किसी भी तत्व के सभी समस्थानिकों के लिए एक स्थान निश्चित किया गया है, क्योंकि समस्थानिकों का परमाणु क्रमांक है वो क्या होता है, समान होता है। कि किसी भी तत्व के सभी समस्थानिकों के लिए एक स्थान है वो निश्चित किया गया, क्योंकि जितने भी समस्थानिक हैं उनका परमाणु क्रमांक है, परमाणु संख्या है वो क्या होती है, समान होती है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके आधुनिक आवर्त सारणी की कमियां। तो आधुनिक आवर्त सारणी है उनकी कुछ कमी भी है। तो यहाँ पर पहली कमी क्या है कि हाइड्रोजन की स्थिति मेंडलीफ की सारणी के समान ही है। कि जो आधुनिक आवर्त सारणी है उनकी कौन-कौन सी कमियां हैं, तो इसमें पहली जो कमी है वो है कि हाइड्रोजन की जो स्थिति है वो मेंडलीफ की सारणी के समान ही है, इसे क्षार धातुओं के साथ रखा गया है, परंतु इसके कुछ गुण हेलोजन के समान भी हैं। कि हाइड्रोजन की जो स्थिति है वो मेंडलीफ की जो सारणी है उसके समान ही है और इसलिए इसे क्षार धातु हैं उनके साथ रखा गया है, परंतु इसके कुछ जो प्रॉपर्टीज़ हैं, जो कुछ गुण हैं, गुणधर्म हैं, वो हेलोजन के समान भी पाए गए हैं। और दूसरी जो कमी है वो है लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड को आवर्त सारणी के मुख्य ढांचे में रखा जाना चाहिए था, लेकिन इन्हें आवर्त सारणी के तल में पृथक रूप में रखा गया। कि जो लेंथेनॉइड जो एक्टिनॉइड हैं उनको आवर्त सारणी के मुख्य ढांचे में रखा गया, रखा जाना चाहिए, लेकिन इन्हें आवर्त सारणी के तल में पृथक रूप से रखा गया था। और उसके बाद में है आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ति।
तो इसमें कुछ परिभाषाएं आपकी जो आपको अच्छे से तैयार करनी है। तो इसमें पहली परिभाषा है आपकी संयोजकता यानी वैलेंसी। तो संयोजकता किसे कहते हैं कि किसी तत्व की संयोजन की क्षमता उसके परमाणुओं के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या से संबंधित होती है। इसे हम क्या कहते हैं? संयोजकता कहते हैं कि किसी भी तत्व के बाह्यतम कोश में जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं उन इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो किससे संबंधित होती है? संयोजकता से संबंधित होती है। और आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर संयोजकता पहले से एक से चार तक बढ़ती है, फिर एक तक घटकर उत्कृष्ट गैस की स्थिति में क्या हो जाती है? शून्य हो जाती है। तो ये आपको ज़रूर याद रखनी है कि किसी तत्व की संयोजन की जो क्षमता है वो उसके परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है उससे संबंधित होती है। इसे हम क्या कहते हैं? संयोजकता कहते हैं। और आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर संयोजकता है वो पहले एक से चार तक बढ़ती है, फिर एक तक घटकर उत्कृष्ट गैस की स्थिति में क्या हो जाती है? शून्य हो जाती है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके परमाणु आकार। परमाणु आकार में दूसरा जो पॉइंट है परमाणु आकार, यानी परमाणु आकार क्या है या परमाणु त्रिज्या क्या है। तो परमाणु के आकार से परमाणु की त्रिज्या का पता चलता है कि परमाणु का जो आकार है, परमाणु की जो साइज है, उससे परमाणु की त्रिज्या का पता चलता है। और नाभिक के केंद्र से इलेक्ट्रॉन युक्त बाह्यतम कोश की जो दूरी है, डिस्टेंस है, वो क्या कहलाती है? परमाणु त्रिज्या कहलाती है। उसके बाद में है आवर्त में परिवर्तन। तो आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणविक त्रिज्या के मान में कमी आती है कि आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर जो परमाणविक त्रिज्या है उसके मान में क्या आती है? कमी आती है। उसके बाद में है वर्ग में परिवर्तन। तो वर्ग में परिवर्तन किस प्रकार से होता है कि आवर्त सारणी में वर्ग में नीचे जाने पर तत्वों की जो परमाणविक त्रिज्या है उसका मान है वो बढ़ता जाता है। तो ये भी आपको ज़रूर ध्यान देना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके धात्विक और अधात्विक गुण। तो ये आपके लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, धात्विक और अधात्विक गुण। तो धात्विक और अधात्विक गुण क्या है कि किसी समूह में ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुण है वो बढ़ता है, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पर परमाणविक आकार है वो बढ़ता जाता है। और आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर जैसे जैसे संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉनों पर क्रिया करने वाला प्रभावी नाभिक के आवेश बढ़ता है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की जो प्रवृत्ति है वो भी क्या हो जाती है, घट जाती है। कि किसी भी समूह में ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुण है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। और क्योंकि ऊपर से नीचे आने पर परमाणविक आकार है वो क्या होता है, बढ़ता जाता है। और आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर जैसे जैसे संयोजकता बढ़ती है, जैसे जैसे वैलेंसी बढ़ती है, तो उसके कोष के जो इलेक्ट्रॉन हैं उन पर क्रिया करने वाला जो प्रभावी नाभिकीय आवेश है वो भी क्या होता है, बढ़ता है। और इलेक्ट्रॉन त्यागने की जो प्रवृत्ति है वो घट जाती है। और यहाँ पर जो नोट है ये आपको ज़रूर याद रखना है। इस नोट में क्या लिखा हुआ है कि आधुनिक आवर्त सारणी में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा धातुओं को अधातुओं से अलग करती है और इस रेखा पर आने वाले जो तत्व हैं वो हैं बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक और टेलूरियम, पोलोनियम। धातुओं एवं अधातुओं दोनों के गुणधर्मों को प्रदर्शित करते हैं। इस कारण इन्हें अर्ध धातु या उपधातु कहते हैं। ओके, यानी आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है जो धातुओं को अधातुओं से क्या करती है, अलग करती है। और इस रेखा पर आने वाले जो तत्व हैं वो कौन कौन से हैं, बोरोन हैं, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, आर्सेनिक है, टेलूरियम है, पोलोनियम है, जो धातुओं एवं अधातुओं दोनों के गुणधर्मों को प्रदर्शित करते हैं। यानी जिनमें धातुओं के गुण भी होते हैं और अधातुओं के गुण भी होते हैं। इस कारण इन्हें क्या कहते हैं, अर्ध धातु या उपधातु कहते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।